Friends, welcome back in your favorite channel. I am Preeti, your host and educator, and you all are watching Easy Way to Learn with Preeti. Today we are going to start Honeysuckle Class 6 Chapter 9 Translation in Hindi. Our chapter is Desert Animals. So students, जो भी स्टूडेंट न्यू हैं चैनल पर, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को अपने फ्रेंड्स, रिलेटिव सभी के साथ शेयर कीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। Before you read, can you name some desert animals, desert areas in India and the world? क्या आप संसार के या भारत के कोई भी रेगिस्तानी एरिया के बारे में उनके नाम जान सक बता सकते हैं? Who do you think live in such areas? आप क्या सोचते हैं इन एरियाज में कौन लोग रहते हैं या किस तरीके के एनिमल्स या कौन रह सकता है ऐसी जगह पर? तो चैप्टर स्टार्ट करते हैं desert animals, रेगिस्तान के जानवरों के बारे में। Deserts are the driest places on earth. Deserts जो होते हैं वो अर्थ के ऊपर यानी पृथ्वी पर पाए जाने वाले सबसे सूखे एरिया होते हैं। And sometimes go for month, और कई बार तो महीनों तक वो सूखे रह जाते हैं, और इवन ईयर्स, और कभी-कभी सालों तक, विदाउट रेन, बिना बारिश के। But even the desert animals can not survive without water. परंतु फिर भी जो desert animals हैं जो कि पानी के बगैर नहीं रह सकते हैं, और for long periods in the scorching sun. अब स्क्रोचिंग सन क्या होता है? स्क्रोचिंग सन मीन्स जहाँ पर बहुत झुलसा देने वाली गर्मी पड़ती है सूरज की, ऐसे समय, ऐसी जगह पर लंबे समय तक बहुत सारे एनिमल्स नहीं रह पाते हैं। So they have had to find different ways of coping with the harsh condition. Harsh मतलब डिफिकल्ट, तो इसी वजह से वो जो है दूसरे तरीके ढूंढते हैं किसी ना किसी तरीके से इतनी हार्श, इतनी डिफिकल्ट कंडीशन में अपने आप को एडजस्ट करने के लिए। फॉर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल के लिए आपको उदाहरण दिया गया है गर्बिल्स का। गर्बिल्स क्या होता है? गर्बिल्स एक चूहे जैसा, यानी जैसे जंगली चूहे होते हैं डेजर्ट में पाने जब पाए जाने वाले, ऐसे चूहे जैसे ही होते हैं जो बिल में रहते हैं। ऐसे गर्बिल्स का एग्जाम्पल दिया इन्होंने। Spend the hottest part of the day, जो कि अपने दिन का सबसे गर्म पार्ट, यानी दिन के समय डेजर्ट एरिया में आप अगर जाकर देखते हैं तो बहुत ज़्यादा गर्मी होती है, तो उस समय पर वो अपने आप को ठंडा करने के लिए क्या करते हैं, अंडरग्राउंड ब्रोज, वो मिट्टी के अंदर होल बनाते हैं और वहाँ जाते हैं। एंड स्ट्रेंज इंसेक्ट्स, और कुछ जो इंसेक्ट्स हैं कॉल्ड डार्कलिंग बीटल्स, जैसे डार्कलिंग है, बीटल्स जो है एक इंसेक्ट का ही नाम है, तो वो जो है एक्सपर्ट होते हैं at catching drops of moisture. वो एक एक बूंद को कैच करने के लिए बहुत ज़्यादा ऑलरेडी एक्सपर्ट होते हैं, इन कामों में माहिर होते हैं। ऑन their legs, अपनी लेग्स पर। Then lifting them into the air, देखिए वो पैरों से किस तरीके से एक एक ड्रॉप को खींचते हैं और फिर उसको लिफ्ट करते हैं ऊपर तक हवा में, until the drops trickled on trickle down into their mouths. जब तक जो है ट्रिकल डाउन होता है, बूंद बूंद करके टपकना, एक एक बूंद जो है उनके माउथ में नहीं चली जाती, वो उसको लिफ्ट करते हैं, ऊपर की तरफ लेकर जाते हैं। Not all deserts are endless seas of rolling sand dunes. Sand dunes क्या होता है? मिट्टी के जो यानी रेत के जो ढेर लगकर आप बोल सकते हैं कि एक पहाड़ जैसी जो बना देते हैं ना, टीला टाइप। कहते हैं कि कुछ जो डेजर्ट्स हैं वो ऐसे भी दिखाई देंगे एंडलेस सीज, यानी बहुत दूर तक समुंदर ही समुंदर आपको दिखाई देगा और बहुत सी जगह पर आपको सैंड ड्यून्स भी बने हुए दिखाई देंगे। सम आर रॉकी, कुछ जो है पथरीले होते हैं और पैबली, पैबली मतलब पथरीले और रॉकी चट्टानों वाले, and dotted with small bushes, और वहाँ पर काफ़ी डोट की फॉर्म में जगह जगह मतलब आपको स्मॉल बसेस यानी छोटी छोटी झाड़ियाँ भी दिखाई दे, देती हैं। While others are sprinkled with colourful flowers, जबकि कुछ रेगिस्तानी एरिया पर आपको कलरफुल अलग अलग रंग बिरंगे फूल भी दिखाई देंगे ड्यूरिंग द स्प्रिंग, बसंत ऋतु के दौरान। बसंत ऋतु में अलग अलग फ्लावर्स जो है ब्लूसम होते हैं, तो सेम यहाँ पर भी आपको कहीं कहीं पर रंग बिरंगे फूल खिलते हुए दिखाई देंगे। There are more than 2300 यानी 2300 different kinds of snakes around the world, यानी आपको संसार के लगभग 2300 अलग अलग तरह के सांप मिल यहाँ पर दिखाई देते हैं। Ranging from just 15 centimetre long, जो कि रेंगते हुए दिखाई देंगे आपको। कितने लंबे हैं वो? 15 सेंटीमीटर लॉन्ग से लेके टू मोर देन 11 मीटर, यानी 11 मीटर से भी लंबे लंबे सांप मिल सकते हैं। Most snakes are quite harmless. देखिए वैसे तो स्नेक्स के बारे में लोगों की क्या सोच है कि वो हार्मफुल होते हैं, लेकिन ये इन्होंने बताया कि ज़्यादातर जो स्नेक्स हैं वो हार्मलेस है, यानी नुकसान नहीं पहुंचाते हैं। But are a few that are so poisonous that they can kill a human being with just one bite. लेकिन बहुत सारे ऐसे भी जहरीले सांप होते हैं जो कि किसी भी ह्यूमन बीइंग को, किसी भी इंसान को एक जस्ट मतलब हल्का सा काटते ही मार सकते हैं उसको, उसके जहर की वजह से वो मर सकता है। मोस्ट स्नेक्स ले एग्स, ज़्यादातर स्नेक्स के बारे में हम क्या जानते हैं कि सांप जो है अंडे देते हैं। But there are many which give birth to their young in the dry rocky deserts of America. Lives a rather evil looking evil looking snake with a very bad reputation. यानी ज़्यादातर जो स्नेक्स हैं वो हम उनके बारे में जानते हैं कि वो अंडे देते हैं, लेकिन बहुत सारे स्नेक्स जो हैं वो नए बच्चे को भी जन्म देते हैं बिना अंडों के।
और जो ड्राई एरिया में है या फिर रॉकी एरिया है जो, यानी चट्टानों भरा डेजर्ट जो पाया जाता है, जैसे कि अमेरिका में की बात करें तो वहाँ पर आपको बहुत बुरे दिखाई देने वाले सांप भी मिलते हैं, जिनकी बहुत ही बुरी इमेज या पहचान पाई जाती है। Its frightening rattle can be heard as far as thirty metre away. उसकी जो डरा देने वाली फुफकार है वो आपको कम से कम तीस मीटर दूर से भी सुनाई दे सकती है, इतना जहरीला उनकी फुफकार होती है। And it can strike with lightning speed. आपने बिजली की स्पीड दे, देखी है, बिजली जब चमकती है कितनी तेज़ स्पीड से चमकती है, तो कहते हैं कि बिजली की स्पीड से ही जो है वो एकदम से स्ट्राइक करता है, अटैक करता है। But the rattle snake, rattle snake के बारे में हमने पहले भी पढ़ा है, तो जो रैटल स्नेक है और रैटलर दोनों ही एक ही नाम है। As it is sometimes called prefers to avoid people if it is possibly can. वो कई बार जो है लोगों को अवॉइड करता है जहाँ तक हो सकता है rattle snake. It holds its tail upright, वो अपनी टेल को, पूंछ को ऊपर रखता है। And rattles the end whenever it is disturbed, और वो जब डिस्टर्ब होता है तो वो उसको नीचे नहीं लेकर आता है। In the hope that the intruder will go away. उसको लगता है कि शायद अब जो है जब तक उसको ये नहीं लगता कि इंट्रूडर यानी जो बीच में रुकावट पैदा करने वाला इंसान है जिसकी वजह से वो डिस्टर्ब मैन डिस्टर्बेंस समझता है, वो जब तक दूर नहीं चला जाता तो उसको वो ऊपर रखता है। However if its warning are ignored, लेकिन अगर उसकी वार्निंग को इग्नोर किया जाए, उसकी धमकी को अगर ध्यान न दिया जाए, एंड it feels threatened, और उसको लगे कि कुछ गलत होने वाला है, कुछ धमकी भरा होने वाला है, it will coil ready to bite. तो वो देखिए यहाँ पर आपको मिलेगा कि वो इस तरीके से, देखिए इस तरीके से वो जो है कोयल बना लेता है। क्या बना लेता है? कोयल। यानी जैसे आपने देखा ना घर पे जो कछुआ छाप होता है उसमें कोयल बना होता है, यानी गोल गोल सर्कल बना के वो जो है काटने के लिए रेडी हो जाता है। But the rattler itself can not hear the noise, लेकिन रैटलर स्नेक जो है उसको खुद को सुनाई नहीं देती उसकी फुफकार, उसके उसका जो जिस तरीके से वो काटने के लिए रेडी करता है अपने आप को। The noise its own tail makes, यानी उसकी खुद की जो टेल है, पूंछ है, जो शोर करती है वो उसको खुद सुनाई नहीं देती जब वो कोयल बनाता है। Like most snakes, like most snake it hear things through vibrations in the ground. ज़्यादातर स्नेक्स जो है ग्राउंड में जब उनको वाइब्रेशन यानी कंपन सुनाई देती है, महसूस होती है, तो उसी के अकॉर्डिंग वो जो है वर्क करते हैं, है ना, उसी के अकॉर्डिंग वो रेडी होते हैं काटने के लिए या इग्नोर जैसे भी वो करते हैं, तो ज़्यादातर वो वाइब्रेशन को फील करते हैं। If a person walks nearby the snake can feel the movement, यानी जब भी कोई पर्सन उनके आसपास चलता है या होता है तो वो उसकी मूवमेंट को फील करते हैं। But if the same person were to shout it would not hear a thing. देखिए अगर वही पर्सन सिर्फ चिल्ला के बोलता है, पैरों से नहीं चलता है, तो उसको वो चीज़ सुनाई नहीं देती है। Rattlesnakes are very common and widespread animal. Rattlesnake जो है बहुत ही आम पाए जाने वाले एनिमल हैं और बहुत दूर दूर तक फैले हुए एनिमल हैं। Living right across the American continent from Canada to Argentina. वो अमेरिका कॉन्टिनेंट में पाए जाने वाला आ, सबसे ज़्यादा पाया जाने वाला एनिमल है रेटल स्नेक। अमेरिकन अमेरिका जो महाद्वीप है, कनाडा से लेके अर्जेंटीना तक। They feed on a variety of prey. वो अलग अलग तरीके से पाए जाते हैं शिकार करने वाले, including mice, voles, rats, chip chipmunks and many others. Chipmunks क्या होता है ये देखिए, वोल्स जो आया है अभी उसमें कौन कौन से अलग अलग तरह के शिकार करने वाले अलग अलग वैरायटी के एनिमल्स मिलते हैं। आ, अब माउस का अपोजिट जो होता है माइस होते हैं ना, जेंडर माइस चूहिया, उसमें हम माइस को इंक्लूड करते हैं। वोल्स क्या होते हैं, छोटे छोटे चूहे जैसे ही होते हैं जो कि प्लांट्स को खाते हैं। चिपमंक, चिपमंक, चिपमंक क्या होता है, एक गिलहरी की तरह ही होता है जो ग्राउंड में स्क्वेल करते हुए चलती है। And many other small animals, और बहुत सारे छोटे छोटे एनिमल्स या इंसेक्ट आप कह सकते हैं वो वहाँ पर पाए जाते हैं। Rattlesnakes kill their prey with venom like all snakes. Rattlesnake जो है वो अपने ही शिकार को <clears throat> अपने ही खुद के शिकार को मारते हैं ना, like venom, with venom like all snakes, जैसे कि दूसरे स्नेक भी करते हैं। They swallow the unfortunate animal whole. कई बार तो क्या करते हैं वो आ, किसी भी एनिमल को अनफॉर्चुनेट यानी जो दुर्भाग्य वाला जो भी एनिमल है जो उनका शिकार बनता है उसका तो दुर्भाग्य ही हुआ ना, बैड लक, तो उसको वो निगल भी जाते हैं पूरे के पूरे को। Few snakes have to eat more than once a week. अब काफ़ी सारे एनिमल्स जो स्नेक जो हैं वो कभी कभी वीक में एक बार खाते हैं। एंड सम और कुछ such as the larger python, अगर हम पाइथन की बात करें तो वो बड़े बड़े पाइथन जो होते हैं वो सर्वाइव कर सकते हैं, यानी बिना खाए रह सकते हैं फॉर अ ईयर और मोर विदाउट ईटिंग। कम से कम एक साल तक या एक से भी ज़्यादा सालों तक वो बिना खाए रह सकते हैं। सांप की बात कर रहे हैं हम। अब आते हैं मोंगूज। मोंगूज क्या होते हैं? मोंगूज यानी नेवले। लाइक टू हंट टुगेदर, वो ग्रुप में यानी एक साथ मिलके शिकार करना पसंद करते हैं। But they always keep a look out for dangerous predators.
प्रीडेटर्स क्या होता है? जो कि शिकारी एनिमल की अगर हम बात करें, जो नेचुरल शिकारी पक्षी या एनिमल होते हैं, तो मंगूजेस को भी हम जो है शिकारी बोल सकते हैं, प्रीडेटर्स ही होते हैं ये। और ये एक साथ शिकार करते हैं और कीप अ लुकआउट यानी दूर से ही ये अपनी नज़र बना के, पैनी नज़र बना कर रखते हैं जब भी इनको किसी भी तरीके से आसपास कोई भी ख़तरनाक ऐसा मिलता है कि जिस पर ये शिकार कर सकते हैं। पोकिंग देयर नोजेस, वो अपनी नोज से पोक करते हुए यानी स्मेल लेते हुए इनटू होल्स, होल्स के अंदर झाँक कर देखते हैं जहाँ भी उनको लगता है कि यहाँ कुछ हो सकता है। Overturning rocks with their paws, वो अपने पंजों से जो है टर्न कर देते हैं रॉक्स को with their paws and scratching the ground, और ग्राउंड को भी स्क्रैच करते हैं विद their sharp claws. उनके जो पंजे होते हैं बहुत ही शार्प होते हैं, उन्हीं के साथ जो है ग्राउंड को डिग कर देते हैं, वो स्क्रैच करते हैं। And banded banded mongooses are very amusing animals to watch. देखिए बैंडेड मोंगूज जो होते हैं बहुत ही अम्यूजिंग, आप एंटरटेनिंग बोल सकते हैं, एनिमल बोल सकते हैं इनको, अम्यूजिंग यानी एंटरटेन करने वाले एनिमल्स हैं देखने में। Are common sight in many parts of Africa, ये ज़्यादातर पाए जाते हैं अफ्रीका के अंदर, कॉमनली आप इनको इधर उधर देख सकते हैं अफ्रीका में। And they travel in groups of about twenty to forage for beetles. Forage होता है खाने की तलाश में, यानी a common sight in many parts of Africa and they travel in groups. ये ग्रुप में ट्रैवल करते हैं, अफ्रीका में पाए जाते हैं और ग्रुप में आपको घूमते हुए दिखाई देंगे। किस लिए? ऑफ ट्वेंटी, मतलब ग्रुप इनका लगभग बीस का होता है। और ये बीटल्स के लिए या अदर इंसेक्ट के लिए या जिनको जो भी इनको खाना चाहिए होता है तो खाने की तलाश में ये एक साथ घूमते हुए दिखाई देंगे। Millipedes and the other small creatures, ये सभी क्या हैं? ये इंसेक्ट्स के नेम हैं जिनको ये खाते हैं। They like to hunt together, वो एक साथ हंट करना उनको पसंद आता है। And keeping in touch whenever they go out of sight behind rocks और bushes by twittering and calling. देखिए ट्विटरिंग कॉलिंग का मतलब होता है कि ये जो है एक दूसरे को ट्विटरिंग साउंड है ये, और एक दूसरे को बुलाते हैं जब भी इनको किसी भी तरीके की कोई साइट पता चलती है, कोई नज़ारा इनको ऐसा लगता है कि यहाँ पर कुछ मिल सकता है, तो एक साथ ये एक दूसरे को कॉल करते हैं जब भी कहीं बाहर ये जाते हैं। Always on the lookout for danger, हमेशा ही ये खतरे के को भाप लेते हैं दूर से ही। Hawks, eagles and large snakes, they warn one another with a special alarm call. देखिए एनिमल्स की वैसे होती है स्पेशल अलार्म कॉल का मतलब है कि एक दूसरे को वार्न करना, तो एनिमल्स जो हैं एक दूसरे को वार्निंग करते हैं।
If they spot anything suspicious, यानी जहाँ पर भी उनको लगता है कि कोई भी खतरे वाली बात है तो वहीं पर एक दूसरे को ये अलार्म कॉल, किसी भी तरीके की साउंड है इनकी अपनी अलग से, तो उस तरीके से ये एक दूसरे को वार्न करते हैं, समझाते हैं। Mongooses are famous for being able to kill snakes. Mongooses जो होते हैं आर फेमस, वो फेमस हैं for being able to kill snakes. वो स्नेक्स को भी मार सकते हैं विदाउट गेटिंग हर्ट देमसेल्व्स, अपने आप को खतरा पहुंचाए बगैर। Their reactions are so fast that they can dodge each time the snake strikes. देखिए उनका रिएक्शन जो है, होता है ना, मोंगोज का जो रिएक्शन होता है वो इतना फास्ट होता है कि वो स्नेक्स जो हैं अगर उनके ऊपर स्ट्राइक करते हैं ना तो स्नेक्स को भी समझ नहीं आता कभी कभी तो कि हुआ क्या है, यानी अपने आप को नुकसान नहीं पहुंचाते वो, लेकिन उनका रिएक्शन बहुत ही फास्ट होता है। और डोजिंग का मतलब, डोज ईच टाइम का मतलब है एक दूसरे को इतना फास्ट वो मूव करते हैं, इतनी जल्दी जल्दी हिलते हैं कि उनके एनिमी को पता भी नहीं चलता है, यानी जब भी उनके बीच का इस तरीके से कोई भी अटैक होता है। देखिए उनका जो रिएक्शन होता है बहुत ज़्यादा फास्ट होता है जब वो शिकार करते हैं। They continually make a nuisance of themselves until after a while when the snake gets tired they quickly dive in for the kill. जब भी स्नेक के और मोंगूजेस के बीच में किसी भी तरीके का जो है अटैक होता है, कुछ समय के दौरान बाद जो है ये पहले तो वो एक दूसरे को बहुत अच्छे से डिस्टर्ब करते हैं ना, और कुछ समय के बाद व्हेन द स्नेक, जब स्नेक जो है टायर्ड हो जाता है, थक जाता है, तो वो एकदम से अटैक करते हैं उसके ऊपर, डाइव इन करते हैं। All the female mongooses have their kitten at about the same time. जितने भी फीमेल मोंगोजेस होते हैं उनके बच्चे लगभग वो एक जो है लगभग सेम समय पर, एक ही समय पर जो है बच्चों को जन्म देते हैं। And they are raised by the whole group in a den made inside an old termites mound और होलो लॉग। ज़्यादातर जो जितने भी ये फीमेल मोंगोजेस होते हैं वो ग्रुप में, उनके बच्चे जो हैं लगभग एक ही ग्रुप में एक साथ बड़े होते हैं। डैन वैसे तो गुफ, गुफा होती है, तो <clears throat> जहाँ पर जैसे ओल्ड टर्माइट्स यानी पुराना जो जैसे डिमक लगा होता है लकड़ी में, वहाँ पर ढेर लगा होता है ऐसी जगह पर, या फिर किसी लोग क्या होता है लकड़ी, मोटे लकड़ी के अंदर जो होल होता है वहाँ पर वो उनके बच्चे जो है एक साथ बड़े होते हैं। When most of the adults are out looking for food, जब ज़्यादातर जो मोंगूज बेबी होते हैं जब वो बड़े हो जाते हैं और फूड के लिए जब वो इधर उधर घूमते हैं, one or two male stay behind to stand guard until the others return for the night. तो उनका देखिए किस तरीके से प्रोटेक्शन होता है। जब बेबी जो मोंगूज होते हैं जो बड़े हो जाते हैं और खाने के लिए बाहर घूमने घूमते हैं इन सर्च ऑफ फूड, तो उनके पीछे पीछे जो मेल मोंगूज होते हैं वो एक गार्ड की तरह खड़े रहते हैं जब तक वो वापस रात को घर वापस नहीं आ जाते हैं। Another animal which lives in the desert is the camel. अब देखिए आप बात आती है कैमल के बारे में, तो और दूसरा एनिमल है जो डेजर्ट में रहता है कैमल है। Camels were first domesticated by people many thousands of years ago. Camel जो हैं ऊँट यानी उनको आप फर्स्ट डोमेस्टिकेटेड भी बोल सकते हैं लोगों के द्वारा, जो डोमेस्टिकेटेड यानी पालतू जानवर के रूप में कैमल को रखा जाता था हजारों सालों पहले। इन द वाइल्ड कैमल्स यानी जंगली जो ऊँट हैं usually live in small groups of up to thirty animals. वो ज़्यादातर छोटे छोटे ग्रुप्स में रहते हैं और थर्टी के ग्रुप में या more than thirty. Camels have long saggy winter coats. Camels के पास जो है विंटर कोट का मतलब है कि विंटर में अपने आप को गर्म करने के लिए उनकी जो स्किन होती है इस तरीके से बनी होती है कि वो विंटर में अपने आप को गर्म रख सकते हैं। एंड शॉर्ट और छोटे छोटे टाइडियर कोट्स और छोटे छोटे जो है उनका शरीर छोटे छोटे बाल उनके शरीर पर इस तरीके से होते हैं जो कि उनको गर्मियों में ठंडा रखते हैं। अ थर्स्टी कैमल, एक जो प्यासा कैमल है, can drink as much as thirty gallons of water. ये गैलोन्स क्या है, ये एक मेजरमेंट यूनिट होती है। तो कम से कम एक प्यासा कैमल इतना पानी पी सकता है एक बार में कि उसमें थर्टी गैलोन्स ऑफ वाटर आप फिल कर सकते हैं। दैट्स अबाउट, यानी कितना होगा thirty gallons, five hundred full glasses, लगभग पाँच सौ ग्लास एक बार में वो पानी पी सकता है इन जस्ट टेन मिनट्स, लगभग दस मिनट के अंदर अंदर। नॉर्मली आमतौर पर however it gets all the moisture it needs from desert plants. आमतौर पर जब भी उसको कहीं पर भी ज़रूरत होती है तो वो डेजर्ट प्लांट्स के, डेजर्ट एरिया में जो भी प्लांट्स मिलते हैं उनमें उनसे वो मॉइस्चर लेता है। मॉइस्चर मतलब नमी। And can survive for up to ten months, लगभग वो दस महीने तक बिना पानी पिए रह सकता है without drinking any water at all. ये देखिए यहाँ पर आपको कैमल दिखाई दे रहा है, <clears throat> ये डिफरेंट टाइप का कैमल है। There are two different kinds of camel. अब दो अलग अलग तरीके के कैमल होते हैं। एक जो है known as the dromedary, dromedary नाम से जानते हैं एक कैमल को, तो has only a single hump, जिनमें जिसमें एक ही हम्प होता है। The other is called a Bactrian camel, दूसरा जो है बैक्टीरियन कैमल होता है जिसके दो हम्प होते हैं। The humps help the animal to survive in the desert. Hump जो है वो हेल्प करते हैं एनिमल की उसको डेजर्ट एरिया में सर्वाइव करने के लिए। By acting as storage containers, वो इस तरीके से वर्क करता है, एक्ट करता है जैसे कि वो एक स्टोरेज कंटेनर है, यानी पानी को स्टोर करने का बर्तन। But they don't store water, लेकिन वो पानी स्टोर नहीं करते। As many people wrongly believe, ज़्यादातर लोगों की यही सोच है, यही उनका विश्वास है कि वो उसमें पानी स्टोर करते हैं। But they are full of fat, लेकिन वो उसके अंदर फैट स्टोर करते हैं, पानी नहीं। This fat nourishes the camels when food is scarce. अब जब पान खाना नहीं होता है उनके पास तो उस टाइम पे ये क्या करते हैं, ये उसी फैट को कंज्यूम करते हैं, नरिश करते हैं, यानी उसी से अपना पेट भरते हैं। If they have nothing to eat for several days, जब उनके पास कई कई दिन तक खाने के लिए कुछ ना हो। Their hump shrink as the fat is used up, और उनके ऊपर जो हम्प बना होता है वो श्रिंक हो जाता है, यानी सिकुड़ जाता है जब उनकी पूरी फैट ख़त्म हो जाती है, यूज़ कर लेते हैं वो। There are many other ways, यहाँ पर और भी कई तरीके हैं, in which camels are adapted to desert life, जिस तरीके से कैमल जो है अपने आप को अडेप्ट करता है डेजर्ट लाइफ के लिए, रेगिस्तान में रहने के लिए। Their mouths are so tough, उनका माउथ इतना हार्ड होता है, टफ होता है, that even the sharp thorn, कि उसके अंदर के जो शार्प यानी नुकीले कांटे हैं, can not pierce through, मतलब जो जैसे रेगिस्तान एरिया में जो नुकीले कांटे हैं वो उनके अंदर नहीं जा पाते उस वजह से। अदरवाइज तो आपको जगह जगह पता है कि सबसे ज़्यादा क्या है, कैक्टस मिलता है, है ना, कैक्टस मिलता है डेजर्ट एरिया में पाए जाने वाला सबसे ज़्यादा प्लांट होता है। तो उनके माउथ में इस तरीके से वो टर्फ बना होता है कि वो उनके अंदर कांटे ना लग सके। तो ये जो समरी थी ये थी हमारे चैप्टर 9 की समरी डेजर्ट एनिमल। तो I hope सबको बहुत अच्छे से ट्रांसलेशन समझ आ गई होगी। तो स्टूडेंट अगर आपको चैनल अच्छा लगा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट, अ, वीडियो के साथ, चैप्टर नाइन ले, चैप्टर 10 लेकर आएंगे हम। तब तक के लिए always keep smiling and stay connected with easy way to learn with Preeti. Bye bye.